Hello everyone, welcome to Allen Digital. So now we are going to discuss about rectifier. तो rectifier क्या होते हैं बच्चों? ऐसे सर्किट जो AC को DC में कन्वर्ट करते हैं उन्हें हम rectifier बोलते हैं, या सिंपली हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि ऐसे सर्किट जो ऑल्टरनेटिंग या बाई डायरेक्शनल सिग्नल को डायरेक्ट या यूनिडायरेक्शनल सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं उन सर्किट को rectifier कहा जाता है। और इन rectifier circuit में जो डिवाइस मेनली रेक्टिफिकेशन का काम करती है वो है डायोड, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि जब भी हम डायोड की बाइसिंग करते हैं तो हम दो तरीके से डायोड की बाइसिंग कर सकते हैं, या तो फॉरवर्ड बाइसिंग में या रिवर्स बाइसिंग में। तो जब भी हम डायोड को फॉरवर्ड बाइसिंग करते हैं तो वो सिग्नल को अलाउ कर देता है, मतलब वो कंडक्ट करता है। फॉरवर्ड बाइसिंग में डायोड कंडक्ट करता है, मीन्स सिग्नल को अलाउ कर देता है। और जब हम डायोड को रिवर्स बायस में कनेक्ट करते हैं तो वो कंडक्ट नहीं करता, वो हाई रेजिस्टेंस ऑफर करता है, तो वो सिग्नल को ब्लॉक कर देता है। और डायोड की यही प्रॉपर्टी AC को DC सिग्नल में बदलने के काम आती है। ठीक है बच्चों, तो जब भी आपको DC सिग्नल की जरूरत हो, जब भी हमें DC की रिक्वायरमेंट होगी तो हम rectifier circuit को यूज करने वाले हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कि सर प्रैक्टिकल लाइफ में कहाँ हमें DC की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे मैंने एक छोटा सा एग्जांपल लिया मोबाइल। हमें मान लीजिए मोबाइल की बैटरी को चार्ज करना है बच्चों। अब मोबाइल की बैटरी को चार्ज करने के लिए हमें DC सप्लाई की रिक्वायरमेंट है, बट हमारे घरों पर डोमेस्टिक या कमर्शियली हमारे पास जो सप्लाई अवेलेबल है वो तो AC सप्लाई अवेलेबल है, तो अपने घरों पर तो AC सप्लाई आ रही है, तो फिर मोबाइल की बैटरी कैसे चार्ज होती है बच्चों? तो AC को DC में कन्वर्ट करने की हमें यहाँ जरूरत पड़ गई। यदि जब तक हमें DC नहीं मिलेगी तब तक मोबाइल की बैटरी चार्ज नहीं हो पाएगी। तो वहां हम इस सर्किट को यूज करते हैं। मोबाइल का जो चार्जर होता है, जो अडेप्टर होता है, उस अडेप्टर में ये सर्किट लगा होता है, रेक्टिफायर्ड का सर्किट लगा होता है। इस सर्किट के पास इनपुट तो आती है AC, सॉकेट से कौन सी AC आएगी, सॉकेट से कौन सी सप्लाई आएगी, AC सप्लाई आएगी। बट उस एडेप्टर से जब हमें आउटपुट मिलता है तो आउटपुट पे हमें DC सप्लाई मिलती है और वही DC सप्लाई लीड के थ्रू मोबाइल की बैटरी में जाती है और इस तरीके से हमारा मोबाइल चार्ज होने लग जाता है। तो जब भी आपको DC की रिक्वायरमेंट हो तो आप rectifier circuit को यूज करना बच्चों। तो देखिए बच्चों, rectifier के पॉइंट्स एक बार हम देख लेते हैं, डिक्टेट कर लेते हैं। The circuit which convert AC into DC, इसकी डेफिनेशन हुई बच्चों।
Diode can be used for rectification purpose as it is unidirectional device. हम यहाँ पे डायोड को ही रेक्टिफिकेशन के फॉर्म में यूज करने वाले हैं। कैसे डायोड काम करेगा अभी हम समझेंगे। Now come to the types of rectifier. Basically rectifier बच्चों दो टाइप के होते हैं। एक होता है half wave rectifier जिसे हम शॉर्ट में एब्रीविएट करते हैं एच डब्ल्यू आर से, and second one is full wave rectifier जिसे हम एफ डब्ल्यू आर से डिनोट करते हैं। और इस फुल वेव rectifier को भी हमने दो पार्ट में कैटेगराइज किया हुआ है। One is centre tap full wave rectifier and second one is bridge type full wave rectifier. तो हम वन बाय वन यहाँ पे rectifier की स्टडी करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे half wave rectifier के बारे में कि ये rectifier कैसे काम करता है, क्या ये एसी को डीसी में कन्वर्ट करके देगा कि नहीं देगा। अब हम ये चेक करने जा रहे हैं। यदि एसी डीसी में कन्वर्ट होगी तो ही उस सर्किट को rectifier कहा जा सकता है। ये rectifier की शर्त है बच्चों। चलिए let's move on half wave rectifier. तो बच्चों ये मेरे पास half wave rectifier का सिंपल सर्किट है। इसमें एक बार सर्किट में जो जो पॉइंट्स हैं उनको समझ लेते हैं। ये हमारे पास इनपुट में बच्चों एसी सप्लाई है, जिसे सप्लाई वोल्टेज जो कि एसी की फॉर्म में है, जो कि बाई डायरेक्शनल है, ये बाई डायरेक्शनल सप्लाई है। सबसे पहले हम इस बाई डायरेक्शनल सप्लाई को किसको देते हैं, ट्रांसफार्मर को। बच्चों ट्रांसफार्मर हम जो यहाँ यूज करते हैं वो होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर क्या करता है आप लोगों को पता होगा, यह हाई वोल्टेज के एसी सिग्नल को लो वोल्टेज के एसी सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। तो बच्चों हमारे पास जो इनपुट है वो हाई वोल्टेज की एसी है, किसके कंपैरेटिवली जो आपको डीसी की रिक्वायरमेंट है, हमें लो वोल्टेज डीसी की रिक्वायरमेंट है, बट हमारे पास जो एसी अवेलेबल है वो हाई वोल्टेज की एसी अवेलेबल है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, उस हाई वोल्टेज की एसी को इस ट्रांसफार्मर की हेल्प से लो वोल्टेज की एसी में ही कन्वर्ट कर देते हैं। तो हमने एसी को डायरेक्टली पहले डीसी में कन्वर्ट नहीं किया, पहले हमने हाई वोल्टेज की एसी को लो वोल्टेज की एसी में कन्वर्ट कर दिया with the help of step down transformer. तो बच्चों हमारे पास जो ट्रांसफार्मर की जो सेकेंडरी कॉइल है, इस सेकेंडरी कॉइल के अक्रॉस जो वोल्टेज मिलेगा वो एसी की फॉर्म में होगा, बट ये लो वोल्टेज एसी सिग्नल होगा। हमने सिग्नल वोल्टेज का ले रखा है तो हमारे पास लो वोल्टेज का सिग्नल होगा यहाँ पे।
फिर हम इस वोल्टेज, लो वोल्टेज को कहां देते हैं, फिर हम इसे देते हैं ट्रांस, अ, डायोड को। यहां हमने एक डायोड लगा रखा है बच्चों, और डायोड जो मैंने यहाँ यूज कर रखा है वो है आइडियल डायोड, मतलब मैंने इसका कोई रेजिस्टेंस या कोई बैरियर पोटेंशियल कंसिडर नहीं कर रखा है, सबको नेग्लेक्ट कर रखा है बच्चों। और ये हमारा वो लोड है जिससे डीसी की रिक्वायरमेंट है, और लोड की फॉर्म में मैंने यहाँ पे बल्ब यूज कर रखा है। तो देखते हैं बच्चों, ये तो पूरा हमारे पास सर्किट है। तो हमारे पास सेकेंडरी में एसी, अ, इनपुट में होगा जो कि लो वोल्टेज होगा, और हमें ये चेक करना है क्या एसी देने पर हमें डीसी मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो चलिए इस सर्किट को हम ऑपरेट करते हैं बच्चों। अब बच्चों ये तो हमें पता ही है यार कि एसी के एसी होती है बाई डायरेक्शनल। बाई डायरेक्शनल का मतलब यह है कि इसके अंदर ऑल्टरनेट एक पॉजिटिव का हाफ साइकिल होगा और ऑल्टरनेट एक नेगेटिव का हाफ साइकिल होगा। इसे हम बोलते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल, इसे हम बोलते हैं नेगेटिव हाफ साइकिल, और ये हमारे पास इनपुट वोल्टेज है जो कि लो वोल्टेज है। और इस इन दोनों साइकिल को मिला दिया जाए तो इसे हम बोलते हैं एक कंप्लीट साइकिल या एक फुल साइकिल। तो एक फुल साइकिल में हमारे पास दो हाफ साइकिल होते हैं, एक पॉजिटिव हाफ साइकिल और एक नेगेटिव हाफ साइकिल। और फिर यही वेव हमारे पास रिपीट होती रहती है बच्चों, यही हमारा सिग्नल एसी की फॉर्म में रिपीट होता था, ऑल्टरनेट पॉजिटिव और नेगेटिव हमारे पास आते रहते हैं। ये हमारे पास एक एसी सिग्नल है जो कि साइन वेव की फॉर्म में ही हम जनरली यूज करते हैं, या तो साइन वेव वाला होता है या कोसाइन वाला होता है, बट हम स्टैंडर्ड जो यूज करते हैं वो साइन वेव का सिग्नल है। तो पहले हम क्या करेंगे बच्चों, पहले हम इस सर्किट को पॉजिटिव साइकिल अप्लाई करेंगे, पॉजिटिव सिग्नल देंगे, देखते हैं लोड को क्या मिलेगा। फिर हम नेगेटिव साइकिल अप्लाई करेंगे इस सर्किट पे, तो देखते हैं लोड को क्या मिलेगा। फिर फाइनली हम कंक्लूड करेंगे कि एसी देने पे हमें डीसी मिला कि नहीं मिला। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं पॉजिटिव हाफ साइकिल की। तो पहले मैं इस सर्किट को पॉजिटिव, अ, साइकिल देने वाला हूं। तो ये मेरे पास कुछ मैंने पॉइंट मार्क कर दिए बच्चों, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये डायोड का पी पॉइंट है, ये एन पॉइंट है और ये लोड है। ठीक है बच्चों, तो हमारे पास पहले हमको पॉजिटिव हाफ साइकिल देना है। पॉजिटिव हाफ साइकिल का मतलब क्या है? पॉजिटिव हाफ साइकिल का मतलब यह है कि ए वाले पॉइंट का पोटेंशियल बी के रिस्पेक्ट में हाई पोटेंशियल पर होगा। तो यदि ए हाई पोटेंशियल पर होगा तो बी कौन से पोटेंशियल पे चला जाएगा? लो पोटेंशियल पर। तो यहां पे बच्चों ए हाई पोटेंशियल पर आ गया और बी लो पोटेंशियल पर आ गया। तो पोटेंशियल मार्किंग से हमें क्या पता चल गया? हमें डायोड की बाइसिंग के बारे में पता चल जाएगा। ये पी कनेक्टेड है हाई पोटेंशियल से और एन कनेक्टेड है लो पोटेंशियल से, तो ये जो डायोड है वो फॉरवर्ड बाइसिंग में चला गया, और जब डायोड फॉरवर्ड बाइसिंग में होता है इट विल कंडक्ट. ये एक वायर के जैसे प्रॉपर्टी शो करेगा, क्योंकि हमने इसको आइडियल ले रखा है तो ये जीरो ओम का रेजिस्टेंस ऑफर करेगा, और यदि ये डायोड जीरो ओम का रेजिस्टेंस ऑफर करेगा तो ये सारी की सारी करंट या सारे के सारे सिग्नल को यह अलाउ कर देगा, मतलब हमारा बल्ब ग्लो होगा। तो ये बल्ब से करंट फ्लो हो रही है, हमारा बल्ब ग्लो होगा। इसका मतलब ये है बच्चों, हमने जितना वोल्टेज इनपुट में दिया है वो पूरा का पूरा वोल्टेज लोड के अक्रॉस चला जाएगा, हमारे वोल्टेज का कोई लॉस नहीं हुआ। टोटल जैसा हमने अप्लाई किया वैसा ही हमें लोड को वोल्टेज मिल गया। तो अब हम इस बात को waveform से समझ लेते हैं बच्चों। तो बच्चों ये मैंने एक एसी वोल्टमीटर ले रखा है। पहले हम पॉजिटिव हाफ साइकिल की बात करेंगे, फिर हम नेगेटिव हाफ साइकिल की बात करेंगे। तो पॉजिटिव हाफ साइकिल में ये पॉइंटर जीरो से स्टार्ट होकर ऊपर की ओर जाने वाला है। तो देखते हैं हमें क्या मिल रहा है। तो बच्चों जब हमने पॉजिटिव हाफ साइकिल अप्लाई किया तो जैसा वोल्टेज हम इनपुट में दे रहे हैं, अब ये पीक वोल्टेज पे चला गया, वैसा ही वोल्टेज हमें आउटपुट में भी मिल रहा है। जैसा हमने इनपुट पे अप्लाई किया एज इट इज हमें आउटपुट में वही वोल्टेज मिल रहा है। हमारे पास कोई वोल्टेज डायोड ने कंज्यूम नहीं किया, टोटल वोल्टेज लोड के पास चला गया। ये तो ही पॉजिटिव साइकिल की बात। अब हम बात करते हैं कि यदि हम उस सर्किट को नेगेटिव साइकिल देंगे तो क्या होगा। तो चलिए अब हम नेगेटिव साइकिल को समझ लेते हैं। तो ये हमारा सर्किट है बच्चों, यहाँ पे पॉइंट ए और पॉइंट बी हमने मार्क कर लिए। इस बार हम नेगेटिव साइकिल यहाँ अप्लाई कर रहे हैं ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच में। यदि नेगेटिव साइकिल अप्लाई कर रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि इस बार बी के रिस्पेक्ट में ए वाले पॉइंट का पोटेंशियल लो होगा। तो ए यदि लो पोटेंशियल पे होगा तो बी वाला हाई पोटेंशियल पर चला जाएगा। तो ए चला गया लो पोटेंशियल पर, तो बी चला गया हाई पोटेंशियल पर। तो इससे हमें डायोड की बाइसिंग पता चल गई। इस बार P कनेक्टेड है नेगेटिव से और N कनेक्टेड है पॉजिटिव से, तो डायोड रिवर्स बायस में चला जाएगा। और यदि डायोड रिवर्स बायस में चला गया तो ये हाई रेजिस्टेंस ऑफर करेगा। और हमने डायोड को आइडियल मान रखा है तो ये इन्फिनिटी ओम का रेजिस्टेंस ऑफर करेगा। और यदि डायोड इनफाइनाइट ओम का रेजिस्टेंस ऑफर करेगा तो ये कोई करंट फ्लो ही नहीं करने देगा, मतलब ये करंट को ब्लॉक कर देगा। तो ये एज अ ओपन सर्किट की प्रॉपर्टी शो करेगा। और यदि ये ओपन सर्किट हो गया तो क्या बल्ब में कोई करंट फ्लो होगी?
नहीं होगी। यदि बल्ब में करंट ही फ्लो नहीं होगी तो बल्ब ग्लो ही नहीं करेगा, उसको मिलने वाला वोल्टेज जीरो होगा। तो सारा वोल्टेज जो हमने इनपुट में अप्लाई किया है वो सारा डायोड ने कंज्यूम कर लिया, लोड को नहीं मिल पाया। अब हम इस बात को waveform से देख लेते हैं बच्चों। तो नेगेटिव साइकिल की waveform देखिए बच्चों, ये अब हमारा वोल्टमीटर, हमारा जो नीडल का जो पॉइंटर है वो नेगेटिव की तरफ जाने वाला है बच्चों। तो देखिए जब हमने नेगेटिव साइकिल इनपुट में किया तो बल्ब ग्लो नहीं किया, हमें आउटपुट में जीरो वोल्ट ही मिल रहा है। नेगेटिव साइकिल देने पर हमें जीरो वोल्ट मिल रहा है। ठीक है बच्चों, तो नेगेटिव की भी हमने साइकिल देने की भी बात कर ली। अब हम दोनों को कंबाइन करके कंक्लूजन की तरफ चलते हैं। तो अब हम दोनों, अ, साइकिल को एक साथ कंबाइन कर रहे हैं। तो ये हमारा सर्किट था rectifier का। तो पहले हमने क्या किया, पहले हमने पॉजिटिव का हाफ साइकिल दिया था, फिर हमने नेगेटिव का हाफ साइकिल दिया था। अब हम दोनों को साथ में पढ़ने वाले हैं। तो जब हमने पॉजिटिव का हाफ साइकिल दिया तो ए वाला हाई पोटेंशियल पर होगा, बी वाला लो पोटेंशियल पे होगा। डायोड फॉरवर्ड बायसिंग में चला जाएगा, फॉरवर्ड बायसिंग में चला जाएगा, ये कंडक्ट करेगा, कंडक्ट करेगा तो करंट फ्लो होगी, करंट फ्लो होगी तो हमें आउटपुट में वोल्टेज मिलेगा। जैसा आप इनपुट में दे रहे हैं हमें पूरा वही वोल्टेज आउटपुट में मिल रहा है। ये तो बात हुई पॉजिटिव हाफ साइकिल की। जब हमने नेगेटिव हाफ साइकिल अप्लाई किया तो ये पॉइंट इंटरचेंज हो गए बच्चों। अब ए लो पोटेंशियल पे चला गया, बी हाई पोटेंशियल पे चला गया, तो अब हमारा डायोड रिवर्स बायस में आ जाएगा। और यदि ये रिवर्स बायस में आ गया तो ये कंडक्ट ही नहीं करेगा, ये ओपन सर्किट की प्रॉपर्टी शो करेगा, मतलब नेगेटिव साइकिल देने पर हमें जीरो वोल्ट मिलेगा लोड को। तो हमने क्या किया बच्चों, अब इसको यदि मैं waveform की फॉर्म से समझूं, केवल waveform बना के देखते हैं बच्चों। तो हमने देखिए बच्चों इनपुट में एसी दिया, एसी मतलब जो बाई डायरेक्शनल हो, बट आउटपुट में हमें यूनी डायरेक्शनल ही मिला, हमें डीसी सिग्नल मिला, क्योंकि ये एक डायरेक्शन में ही मिल रहा है। तो हम एसी सिग्नल अप्लाई कर रहे हैं बट हमें आउटपुट में डीसी सिग्नल ही मिल रहा है, मतलब एसी देने पर हमें डीसी मिल गया। तो इस सर्किट को क्या कहा जाएगा, rectifier, क्योंकि ये एसी को डीसी में कन्वर्ट कर रहा है या बाई डायरेक्शनल को यूनी डायरेक्शनल में कन्वर्ट कर रहा है। दूसरी बात, हमने फुल साइकिल अप्लाई किया बट हमें आउटपुट में हाफ साइकिल ही मिल पाया, हाफ साइकिल का लॉस हो गया, इसीलिए इस rectifier का नाम दिया गया half wave rectifier, क्योंकि ये फुल साइकिल देने पर हमें हाफ साइकिल ही प्रोवाइड करता है। ठीक है बच्चों, तो ये half wave rectifier का हमने फंक्शन समझ लिया। Okay, thank you.